नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे Gametogony के बारे में। इससे पहले के जो दो वीडियोस मैं बना चुका हूं उनको आप प्लीज़ देखिए। उसमें हमने प्री एरिथ्रोसाइटिक साइजोगनी और एरिथ्रोसाइटिक साइजोगनी को सेपरेटली कवर किया हुआ है। उसके बाद ही आप इस वीडियो को देखिए ताकि आपको Gametogony समझ में आ जाए। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, ये सारी इलस्ट्रेशंस एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा और उसका जो पर्पस है, उसका जो फंक्शन है, वो भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए अपना वीडियो शुरू करते हैं और इस इलस्ट्रेशन को रिक्रिएट करने की कोशिश करते हैं। ऑलराइट, तो चलिए शुरू करते हैं Gametogony को समझना और इसके जो अलग-अलग चीज़ें हैं वो किस तरह से रिलेटेड रहती हैं, क्या-क्या इसमें कंपोनेंट्स रहते हैं, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे समझेंगे। सो यहाँ से शुरू करते हैं। लास्ट टाइम यहाँ तक हमने कवर किया था which is merozoite formation. अगर आपको ध्यान रहेगा जो हमने पीछे कवर की हैं चीज़ें, उसमें मीरोजोइट फॉर्मेशन हमने आरबीसी से कवर किया था कि मीरोजोइट्स किस तरह से क्रिएट होते हैं आरबीसी के अंदर और ये रिलीज़ होते हैं इन द बॉडी। नाउ इनकी वजह से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होती हैं और फर्दर इसके बाद क्या होता है वो भी आ, समझ लेते हैं और किस तरह से मॉस्किटो से होके दोबारा से जो पैरासाइट है वो ह्यूमन बॉडी में आ जाता है। तो यहाँ पे मीरोजोइट्स, ये वाले छोटे छोटे कंपोनेंट्स जो आप देख रहे हैं, ये मीरोजोइट्स हैं जो कि रिलीज हो रहे हैं after the RBC lysis. Next step क्या रहेगा, और इसको मैं लेबल कर लेता हूँ गेमेटोसाइट्स जो हैं इसको, क्योंकि नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं gametocyte formation और ये हैं हमारे मेल और female gametocytes, these two from Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae. तो अगर आपको ध्यान रहेगा, हमने डिस्कस किया था कि Plasmodium में भी अलग अलग स्पीशीज रहती हैं और एक और स्पीशीज रहती है जो कि है Plasmodium फैल्सीपेरम, और ये रहे उसके फीमेल और मेल गेमेटोसाइट्स, राइट। तो मीरोजोइट्स जो हैं वो कन्वर्ट होंगे मेल और फीमेल गेमेटोसाइट्स में इनसाइड द ह्यूमन बॉडी। तो आप यहाँ पे देखेंगे Plasmodium वाइवेक्स, ओवेल और मलेरिया के गेमेटोसाइट्स कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर्स के रहते हैं और जो फैल्सीपेरम के हैं वो इलोंगेटेड शेप में आप देख पा रहे होंगे। इलोंगेटेड शेप में मेल और फीमेल, फीमेल थोड़ा पॉइंटेड है, मेल थोड़ा ब्लंट है और इसके केस में आपके पास ओवल शेप में रहेंगे। तो इनको लेबल भी कर ली, कर लेते हैं किस तरह से जो मीरोजोइट्स हैं वो further they get converted into male and female gametocytes, right. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है बिकॉज यहाँ पे gametocyte formation हो रही है और फर्दर इन गेमेटोसाइट्स की डेवलपमेंट होगी इनसाइड दी मॉस्किटो। तो इसलिए मैंने डॉटेड लाइन यहाँ पे रिप्रेजेंट करी है। तो नेक्स्ट मॉस्किटो में आते हैं तो क्या होगा, और नेक्स्ट स्टेप जो है इसमें क्या होगा कि आपके पास जो मेल और फीमेल गेमेटोसाइट्स हैं वो कन्वर्ट होंगे मैक्रोगेमिट्स, मैक्रोगेमिट रादर मैं कहूँगा, और दूसरा माइक्रोगेमिट, राइट। तो माइक्रोगेमिट्स जो आप ये सिंगल स्ट्रक्चर देख रहे हैं यहाँ पे, ये आपके मेल गेमेटोसाइट से बनेंगे माइक्रोगेमिट्स और फीमेल गेमेटोसाइट जो है आपका वो मैक्रोगेमिट में कन्वर्ट होगा। और जब ये कन्वर्जन हो जाएगी then they can fertilize, means यहाँ से जो माइक्रोगेमिट्स हैं वो ट्रेवल करेंगे और इंटरैक्ट करेंगे मैक्रोगेमिट्स के साथ और इस तरह से fertilization की प्रोसेस होगी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगी। इसीलिए जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन साइकिल है वो मॉस्किटो में बताई गई है, राइट। और एरो में लगा देता हूँ यहाँ पे ताकि क्लैरिटी जो है हमारी थोड़ी बढ़े। तो यहाँ से मैक्रो, मैक्रो और माइक्रो गैमीट आपस में फ्यूज होके, एंड ऑब्वियसली अगर फिजियोलॉजी का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है तो नेक्स्ट आपके पास zygote formation यहाँ पे हो जाएगा। तो ये कुछ स्टेप्स हैं जो बहुत एसेंशियल हैं और in the, in the development of parasite in the mosquito. तो जब यहाँ पे गैमीट इंटरेक्ट करेंगे, मैक्रोगैमीट, माइक्रोगैमीट, और आपके पास zygote formation हो जाएगी, राइट। कुछ एक चीज़ें यहाँ पे समझनी बहुत ज़रूरी हैं। Gametocyte development actually takes place inside the blood vessel of internal organ such as spleen and bone marrow. यहाँ पे ये बात समझनी बहुत ज़रूरी है और इसका एक टाइम पीरियड है। Time of appearance of gametocytes in the circulation, उसमें स्पेसिफिक टाइम रहेगा for specific species. For example Plasmodium vivax में फोर टू फाइव डेज माना गया है, फैल्सीपेरम में टेन टू ट्वेल्व डेज माना गया है, मलेरिया में इलेवन टू फोर्टीन डेज माना गया है, ओवेल में फाइव टू सिक्स डेज माना गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी और समझनी बहुत ज़रूरी है। ये वेरिएबल रहता है, लेकिन ऑन एन एवरेज आप देखेंगे कि ये सबसे ज़्यादा टाइम लेता है Plasmodium मलेरिया के केस में और सबसे कम वाइवेक्स के केस में, राइट। और नेक्स्ट अगर हम बात करें कि गेमेटोसाइट जो है fertilization की बात करें तो fertilization occurs between microgamete male when it encounters the female which is macrogamete. तो मैक्रोगेमीट और माइक्रोगेमीट जब ये फ्यूज होंगे, this will lead to the formation of zygote, right. तो यहाँ पे zygote formation हमारे पास कंप्लीट हो जाती है और उसके बाद होती है oocyst development और एक और कंपोनेंट आता है जिसको ookinete भी कहते हैं, वो भी एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो जाता है। और उसके बाद जो है वेरियस स्टेजेस ऑफ oocyst आती है। तो उसके लिए मुझे ये सारे स्ट्रक्चर आई थिंक आई मुझे ये मूव करने पड़ेंगे ताकि हमारी क्लैरिटी जो है थोड़ी बढ़े। यहाँ पे मुझे आई हैव टू क्रिएट, अगर आपको याद होगा उस इमेज में I have to create the mosquito gut right over here. तो सारी स्टेजेस एक एक करके I create of create the stages of oocyst development, right. अब जाइगोट की फॉर्मेशन जब हो जाती है उसके बाद आपके पास आता है oocyst development और वहाँ से फिर बहुत सारे स्पोरोजोइट्स निकलेंगे। तो अगर इसको हम मिडगट मान लेते हैं मॉस्किटो का, इसको मैं लेबल भी कर लेता हूँ फॉर बेटर क्लैरिटी, राइट। यहाँ पे मैं इसको लेबल प्लेस कर देता हूँ इसका, ओके ऑल राइट। और ये जाइगोट जो है देखिए अब ookinete होगा within 24 hours the non motile. अब ये हमारा जो नॉन मोटाइल है जाइगोट जो है, नॉन मोटाइल राउंडेड जाइगोट जो है वो एक तरह से वर्मिकुलर मोटाइल इलोंगेटेड फॉर्म में कन्वर्ट होगा ये, उसको जो है एपिकल स्ट्रक्चर होगा जिसका, और वो हमारी होगी ookinete स्टेज। और इसमें जो है बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है और इस स्टेज पे क्या होगा, ookinete will penetrate into the stomach wall of the mosquito because zygote जो है कन्वर्टेड हो गया मोटाइल फॉर्म में और it will now will penetrate inside the stomach wall of the mosquito just beneath the basement membrane, right? और नेक्स्ट आपके पास it will develop in the form of a rounded structure which is the oocyst. और फर्दर जो है uh, बहुत सारे oocyst उस पर्टिकुलर एरिया में बन सकते हैं और उनका साइज जो रहता है 500 माइक्रोमीटर के लगभग उनका साइज रहता है। तो चलिए oocyst भी हम क्रिएट कर लेते हैं, हमने ऑलरेडी बनाई हुई है, राइट। तो यहाँ पे oocyst आप देखेंगे in different stages of sporozoite formation. तो उसके अंदर oocyst के अंदर इस तरह से अलग अलग स्टेजेस होंगी और एंड में आपके पास स्पोरोजोइट्स बनेंगे और वो स्पोरोजोइट्स जो हैं मूव करेंगे सैलिवरी ग्लैंड ऑफ मॉस्किटो। तो इसको मैं लेबल कर लेता हूँ फॉर क्लैरिटी। तो यहाँ पे what we are trying to show you is basically the development of oocyst formation. और यहाँ से जो है आपके पास स्पोरोजोइट्स रिलीज हो जाते हैं और ये स्पोरोजोइट्स जाएंगे कहाँ पे, इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के सैलिवरी ग्लैंड में, राइट। मॉस्किटो के सैलिवरी ग्लैंड में ये जाएंगे और इसको लेबल कर लेते हैं, these are sporozoites. और आप जानते ही हैं कि स्पोरोजोइट्स जो हैं वो ट्रांसफर होते हैं फिर मॉस्किटो से इन द ह्यूमंस और वो हमारी आ जाती है फिर एरिथ्रोसाइटिक साइजोगनी, फिर वहाँ से वो लीवर सेल्स और आरबीसीज, राइट। तो ये कुछ और लेबल्स जो हैं मेरे पास थे, तो I think I should also use them. तो यहाँ से आपके पास sporozoites they are moving at the salivary gland of female Anopheles mosquito. और I think ये वाला इनको मैं डिलीट कर देता हूँ। This is much better illustration for the fertilization from macrogamete and microgamete, right. तो आप यहाँ पे देखेंगे mosquito is playing an important role in transferring the sporozoites, in transferring the sporozoites from mosquito to humans, and also it's playing, playing very important role in the development of uh, macrogamete and microgamete. अब ये आए कहाँ से? तो मॉस्किटो ने जब ब्लड मील लिया इन्फेक्टेड पर्सन से, तो उसने बहुत सारे फॉर्म्स ली अपने ब्लड मील में, ब्लड मील में, और only gametocytes they survive inside the mosquito और फर्दर उनकी डेवलपमेंट होगी, बाकी जो है सारे डाइजेस्ट हो जाएंगे फॉर्म। तो ओनली जो सेक्सुअल फॉर्म्स हैं सिर्फ वो रहेंगी और वही डेवलपमेंट, उन्हीं की डेवलपमेंट होगी और फर्दर वही स्पोरोजोइट्स बनाएंगे और स्पोरोजोइट्स फिर वहाँ से ह्यूमंस में ट्रांसफ़र होंगे, क्योंकि उससे आगे जो है मॉस्किटो ब्लड मील लेगा और ट्रांसफ़र कर देगा इनटू द ह्यूमंस। और वहाँ से फिर हमारा again you can go and watch the video which is erythrocytic schizogony, और वहाँ से अगेन साइकिल कंटिन्यूस। जितने इन्फेक्टेड जो एरिया में लोग होंगे उतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है, उतने ज़्यादा मॉस्किटोज होंगे जिसमें oocyst होगी, और आपने देखा ही है कि बहुत सारी oocyst हो सकती हैं और बहुत सारे स्पोरोजोइट्स उसमें आ सकते हैं, इसलिए मॉस्किटो को कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और साथ ही साथ ये भी कंट्रोल करना इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ह्यूमंस जो है कम से कम इन्फेक्टेड हो, क्योंकि they are inter related, right. तो ये कुछ एक चीज़ें थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था, specially the Plasmodium life cycle, because बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ साइकिल है। How fascinating the life cycle is, how many different forms basically the parasite changes, travelling from humans to to mosquito and again back to the humans. कितनी ज़्यादा वेरिएशन होगी, एंटीजेनिक वेरिएशंस होगी, कितना इम्यून सिस्टम को फाइट करना पड़ेगा identifying and recognising these different different forms of the same parasite, right. तो बहुत फैसिनेटिंग uh, लगता है when we study parasitology, and they have actually developed complex system of hiding from the immune system. So I hope कि आपको क्लैरिटी बढ़ी होगी इस वीडियो से और आपको समझ में आया होगा किस तरह से Gametogony uh, जो है वो कंप्लीट होती है मॉस्किटो में, और किस तरह से ये सारी चीज़ें again back to the sporozoite formation आती हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा देन प्लीज़ सपोर्ट कीजिए चैनल को। अगर आप सपोर्ट करते हैं तो इसी तरह का और ज़्यादा कंटेंट हम लेके आ सकते हैं, इसी तरह और भी वीडियो हम बना सकते हैं आपके लिए, लेकिन आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और जैसे ही आप सपोर्ट करते हैं वैसे ही हमें बूस्ट मिलता है, हमारा मोरल इंक्रीज़ होता है और हम और मेहनत करते हैं ताकि आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियोस लेके आएँ। लेकिन सपोर्ट आप किस तरह दे सकते हैं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि वीडियो कोई आप मिस ना करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, अगर वीडियो आपको सच में आपको उससे अच्छी इन्फॉर्मेशन, सही इन्फॉर्मेशन मिली है तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए और प्लीज़ उसको शेयर ज़रूर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में जहाँ पे और ज़्यादा चीज़ें हम कवर करेंगे और इंटरेस्टिंग चीज़ें, कॉम्प्लेक्स चीज़ें बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में।